नमस्कार स्वागत है आपका एनिटीवी पर आप देख रहे हैं एनिटीवी राजिस्तान खेल और खिलाडियों को बढ़ावाद देने के लिए विदेश से आए अंतराष्टिय कोच से भारतिय खिलाडी प्रशिक्षन ले रहा है इटली में आयुजित हो रहे है वर्ल्ड स्केट गेम्स 2024 में भाग लेने वाली भारतिय रोलर हौकी और इनलाइन हौकी की टीम को इटली से आए विशेशग्यों से प्रशिक्षन मिल रहा है हमारी टीम ने कुछ खिलाडियों से भी बात की है खिलाडी भी इस बात को लेकर काफी उतसाहित नजर आए क्या कुछ कहा है खिलाडियों ने और उनके कोच ने भी कितना खास तरीके से ट्रेनिंग का काम चल रहा है जाने के लिए देखिए हमारी ये खास NTV स्पेशल इन लाइन होकी की नेशनल टीम के खिलाडियों को परचिक्षन देने के लिए इटली से दो विशेस कोच जो है वो जोत्पूर आ चुके हैं और परचिक्षन दे रहे हैं आप देख रहे हैं मेरे पीछे जो भारत के देश के विभिन राज्जियों से जो ये होकी स्केट ल आडियों को जो है वो फर्चिक्षन दिया रहा है और मैं देख ना पाऊंगा जो कोच भी है हमारे साथ में हम उनसे भी कुछ बात करना साहेंगे जी सर्थ या या मैं अलेसंद्र बाकरोटी आ कम फो में इतली गरेग्यों और मैं ये तो गाइड टीम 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 ट रहा है कि रहा है तने मेल, मैं टीम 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 टी सूला आ की अदाए मि mean।Si ये मिने ये से बाइड आ चाह मिरां जीBut। करिzte एंठी किर बUBBEC, नच तो हमेः परोतो के लिगे क्याना सक्तiesta कर दो सिक्याइना के लियर मैं सनालяти को प्வेसे, लगे हमेरे हमा व्रवा के लिऑे तर राफ invasive ल RFR क्या poker, रह हमें किर देतy क्या आप देख सकते हैं रोलिंग हौकी और इंलाइन फॉकी जो है उनको लेकर प्रशिक्ष्ट दे रहें कुछ खिलाडी भी है जो यहां प्रशिक्ष्ट ले रहे हैं उनसे भी हम बात करना चाहेंगे जो गोर्डल मेडलो भी है सर के नाम है अपका मेरा नाम प्रबबलेच है मैं पंच्छुला से रहने वाला हूँ, मैं हिमाचल प्रदेश से खेलता हूँ, मैंने अभी पिछले ही साल मकाहु में सिल्वर मेडल जीता था, मैं अटैक करता हूँ और इंडिन टीम से मैं पिछले 17 साल से खेल रहा हूँ, मैंने अपनी पहली वर्ल्ड जब मैं 14 साल का था, 2015 मे खेली थी, अंदराश्टी कोच जो हैं, वो इस बार प्रचिक्शन दे रहे हैं, जोदपूर में भी जो हैं, वो दूसरी पार ऐसा मौका मिला है, जब भार्त की जो टीम है, उनको यहां प्रचिक्शन दिया जा रहा है, और दूसरे चरण का यह प्रचिक्शन है, विदेश हमारी जो टीम में पार से लिए, टीम की काउडिनेशन वो बहतर हो रही है, हम धीरे धीरे हर स्तल में अपने इंडिया को आगे लाने की कोशिश कर रहे हैं कुछ और भी खिलाडी हैं हमार साथ में क्या नाम है अपका मेरा नाम मनेका है मैं चंडिगर को रेपेजेंट करती हूँ पिछले साल हमने मकाव में गोल्ड मेटल जीता सीने वोमिन कैटेगरी में और एजिन्स में ब्रोंज मेडल हम काफी कोशिश कर रहे हैं इस साल भी कि हमारे वर्ल में काफी अच्छी पोजिशन रहे हैं अंधरास्टी कोच का प्रदिक्शन भी मिल रहा है इस बार आपको कैसा लग रहा है इंटरनाशनल कोच की हेल्प से हम काफी बेटर करेंगे इस साल हमें काफी हेल्प मिल रही है हमारी टीम की काफी इंप्रूव्मेंट हो रही है हमें उनसे काफी कुछ नया सीखने को मिल रहा है वो इनको प्रचिक्षित कर रहे हैं, कौन-कौन से जो ट्रिक्स होती है, जो बारिक्या होती है, उनको लेकर भी इनको प्रचिक्षित कर रहे हैं, हमारे साथ में जो है, वो जोतपुर जिल्ला होकी एसोसियेशन के सेकेटरी भी है, अजिस सिंगी, सर जोतपुर को दूसरी ब मौका मिल रहा है और सबसे बात है कि जो विदेशी कोचेज आये हैं यह नहीं स्केल जो सिखा रहे हैं इसे निश्चित तोर पर इंडिया टीम अपना मैडल लगाएगी गोल मैडल लगना मानते हैं गोल मैडल इनका लग जाएगा और जिस दंग का यह ट्रेनिंग दे रहे है लोकल जो भी बच्चे हैं उनका फाइदा होगा और सबसे खूशी का बात है कि जोतपूर के तीन बच्चे भी स्लेक्ट हुए हैं जोतीक एगने बहुत बुरी बात है फिसले साल भी तीन उनका भी कहना है कि यह जोदफूर के लिए सौभाकय की बाद है का अंतरास्टिय जो प्रसिकषक हैं उनका मारगुशन मिल रहा है और इसके साथ इस बार जोदफ्पूर के खेल भावनाओं में भी इंप्रूव्मेंट मिलेगा और कैसे जो है वो इस टूर्णामेंट में जो भारत का परचम लेरा सके उसके लिए भी जो ये अंतराश्ची कोच है इनका प्रचिक्शन कारगर साबित होगा और आपको बता दूँ को जो ये अंतराश्ची कोच ये अदब से जो है वो कहीं लाब मिलने की संभावना भी है जोदपुर से एंडी टीवी के लिए मुकल परिहार